नमस्कार नेपाली मित्रों, दोस्तों प्रचंड को इंडिया में बहुत ज़्यादा सम्मान मिला है। अन्य देश के जो राष्ट्र अध्यक्ष थे उनकी अपेक्षा प्रचंड को बहुत ज़्यादा सम्मान मिला है। आप अगर ढंग से प्रचंड का भारत भ्रमण देखेंगे और मोदी का शपथ ग्रहण समारोह देखेंगे तो आपको साफ क्लियर लग जाएगा कि इस शपथ ग्रहण समारोह में सबसे ज़्यादा सम्मान पाने वाला विदेशी आदमियों में प्रचंड शामिल है। शेख हसीना आई थी, माइजो आए थे, भूटान श्रीलंका के भी आए थे। देखिए, पहले तो ये पोस्टर देख लीजिए, ये स्पेशल नेपाल के लिए बने हुए हैं। दूसरा, नेपाल के प्रधानमंत्री प्रचंड व्यक्तिगत तौर पे भी डॉक्टर जयशंकर से मिले, राष्ट्रपति मुर्मू से मिले और मोदी से मिले। इकट्ठे तो सभी लोग मिले, लेकिन व्यक्तिगत तौर पे प्रचंड राष्ट्रपति से मिले, मोदी से मिले और जयशंकर से मिले और जल विद्युत परियोजना पर बात भी हुई है। जबकि प्रचंड का ये केवल मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में जाना था। अब क्या हुआ, अब प्रचंड ने मोदी को नेपाल आने के लिए इनवाइट कर दिया है। तो मोदी कब जाएंगे नेपाल? आज हो गया 11 जून, 14 जून से और 15-16 जून तक जी सेवन की मीटिंग है इटली में। उस मीटिंग को खत्म करने के बाद मोदी जो है वो नेपाल ही जाएंगे। अभी डेट फिक्स नहीं हुई है। देखिए, जी सेवन में जाना बहुत जरूरी है। जी सेवन का मतलब है जो ग्रेट इकोनॉमी है दुनिया की, यानी पावरफुल कंट्री जो है उनको जी सेवन कहा जाता है। अगर जी सेवन की मीटिंग नहीं होती तो मोदी का पहला भ्रमण नेपाल ही होता, तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद। हालांकि नेपाल में देखा गया है कि मोदी के प्रधानमंत्री बनने पे 70% लोग खुश नहीं हैं और नेपाली मीडिया में एनालिसिस हो रहा है कि अभी 4 दिन पहले तक की वीडियो देखते नेपाली मीडिया में तो उनमें साफ कहा जा रहा है कि मोदी चुनाव हार गए। दोस्तों, मोदी चुनाव कुछ नहीं हारे, जीतने के लिए दो सौ बहत्तर सीट चाहिए, 240 सीट आई मोदी की, बाकी एनडीए ने दो सौ बयानवे सीट पूरी कर ली, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या मोदी नेपाल के लिए नुकसानदायक हैं? जानिए इस चीज को। देखिए, मोदी जब प्रधानमंत्री बनते हैं तो भी नेपाल ही आते हैं। उसके बाद नेपाल में लगभग मोदी के लिए अच्छा समर्थन मौजूद था। उसके बाद अर्थक्वेक आती है, उसमें मोदी नेपाल की खूब मदद करते हैं। उसके बाद ब्लॉकेड लगता है। नेपालियों का कहना है कि भारत ने ब्लॉकेड लगाया, नाकाबंदी की।
अब चलते हैं सच क्या है। एक तरफ आप तीन करोड़ नेपाली और एक तरफ मैं अकेला इंडियन। मैं कहता हूं कि कोई नाकाबंदी नहीं लगाई भारत ने। आप कहेंगे कि तीन करोड़ आदमी नेपाली, लगभग दो करोड़ इक्यानवे लाख कि भारत ने नाकाबंदी लगाई, तो सच भी जान लेते हैं। सच ये है कि नेपाल में उस समय संविधान लगभग लागू हुआ था, तो उसका विरोध कर रहे थे मधेसी। जब भारत की गाड़ियां आती हैं तो बीरगंज में दो तीन ट्रक जलाए जाते हैं। तो भारत ने कहा कि भाई पीछे जो ट्रक वाले थे उस समय तक भारत ने कुछ नहीं कहा। जब ट्रक जलते हैं बीरगंज में तो भारतीय ड्राइवर डर के मारे सारी गाड़ी रोक लेते हैं और आगे नहीं जाते हैं भारतीय ट्रक ड्राइवर। तो उस समय नेपाल सरकार को चाहिए था कि तुरंत पुलिस भेजे और सड़कों पर लगा दे ताकि कोई भारतीय गाड़ी ना जला पाए, लेकिन नेपाल सरकार ने पुलिस नहीं भेजी। पुलिस कहां से भेजती, उस समय तो प्रोटेस्ट चल रहे थे मधेश में। तो पहली गलती नेपाल सरकार की कि जब भारतीय ट्रक जलाए गए, दो तीन ट्रक, दो या तीन, बीरगंज के आगे जो एरिया पड़ता है परवानीपुर आदि, जीतपुर आदि, इन जगहों पर, तो पहली गलती कि जब भारतीय ट्रक जले तो नेपाल ने पुलिस नहीं भेजी, जिसके कारण भारतीय ड्राइवर डर के मारे पीछे रुक गए और अपनी गाड़ियां नेपाल प्रवेश नहीं कराई। दूसरी नेपाल सरकार की गलती कि उसने तीनों ट्रकों की क्षतिपूर्ति देने से उसी समय मना कर दिया कि हम क्षतिपूर्ति नहीं देंगे। अब आप बताइए कि जब नेपाल सरकार क्षतिपूर्ति नहीं देगी, पुलिस भी सड़क पर नहीं उतारेगी, तो क्यों भारतीय लोग पागल हैं, भारतीय ट्रक ड्राइवर, कि अपना ट्रक ले जाएं और जलवा दें नेपालियों से। उस समय तो मधेश में टायर जल रहे थे, प्रोटेस्ट हो रहे थे खूब सारे, और नेपाल के नेताओं को एक बहाना तुरंत मिल गया बोलने के लिए, क्योंकि उनके संविधान का विरोध हो रहा था। और नेपाली नेताओं ने तुरंत झूठ खबर फैलाई मीडिया द्वारा कि भारत ने नाकाबंदी लगा दी कि इस संविधान को, कि इस संविधान में कुछ चेंज करो। और ये झूठ इतना ज़्यादा फैलाया गया कि आज भी नेपाल में बताया जाता है कि जब नेपाल में संविधान लगा था तो भारत ने कहा था इस संविधान को चेंज करो। हाँ, ये मैं मानता हूं कि भारत ने पहले से ही कहा था कि संविधान में मधेशियों के लिए भी कुछ अधिकार रखना, लेकिन भारत ने संविधान को चेंज करने के लिए नाकाबंदी नहीं लगाई। अब सुनिए, ड्राइवर आगे नहीं गए क्योंकि नेपाल ने पुलिस नहीं उतारी, सही से समझिए। अब कुछ दिन बाद काठमांडू पहाड़ों में राशन आदि खत्म होता है, तब क्या करती है नेपाल सरकार, जितने भी ट्रक रुके हुए थे बॉर्डर पे, तब स्केटिंग करवाती है, अर्धसैनिक बल उतारती है, सशस्त्र प्रहरी को उतारती है, जीतपुर से लेके और बीरगंज से आगे जो भंसार है वहां तक उतारती है सशस्त्र प्रहरी बल।
और तब भारतीय ड्राइवरों को कहती है कि आप जाओ। और तब एक लाइन से भारतीय ट्रक चलते हैं, जीतपुर पार करके सिमरा से आगे चले जाते हैं, क्योंकि सिमरा से आगे कोई खतरा नहीं था, क्योंकि सिमरा से आगे फिर पहाड़ी लोग हो जाते हैं। तो तब क्या होता था, स्केटिंग होती थी हर दो दिन में एक बार। यानी जब नेपाल सरकार पुलिस उतारती थी, सशस्त्र प्रहरी बल उतारता था, तब भारत के ट्रक एक लाइन से जाते थे। तो नेपाल सरकार ने लगातार सशस्त्र प्रहरी बल को क्यों नहीं रखा? अगर सड़क में नेपाल अपनी एक छोटी सी बटालियन उतार देता, आधा बटालियन 500 आदमी की एक बटालियन उतार देता आर्मी की, तो एक भी गाड़ी नहीं रुकती भारत की और लगातार नेपाल सामान जाता। तो नेपाल सरकार ने क्यों नहीं उतारी? यानी नेपाल सरकार ने धोखा किया और नेपाली जनता को बेवकूफ बनाया कि भारत ने नाकाबंदी लगाई, ताकि नेपाली सरकार का सेकुलर संविधान लागू हो जाए। और नेपाल में सेकुलर संविधान अमेरिका लगवाना चाहता था, भारत नहीं, क्योंकि भारत कहीं ना कहीं उस सेकुलर संविधान का विरोध करता था। क्योंकि भारत जो है सेकुलर संविधान जो नेपाली या भारतीय संविधान है उससे बहुत भारी नुकसान में आ चुका था। और भारत जानता था, मोदी जानते थे कि ये संविधान नेपाल में लगेगा तो नेपाल का बंटाधार जरूर होगा। और आपने देखा भी होगा, अब नेपाल में इस संविधान का भी विरोध होता है। क्यों होता है? मोदी ने तो पहले ही कर दिया था। मोदी ने क्यों किया था? क्योंकि मोदी जानता था इसके हाल खराब है, ये संविधान सही नहीं है। तो आप तीन करोड़ आदमियों का कहना है कि भारत ने नाकाबंदी लगाई, और मैं अकेला इंडियन का कहना है कि भारत ने कोई नाकाबंदी नहीं लगाई। अब आप नेपाल के सर्वोच्च अदालत में भी मुझे लेकर चले जाएंगे, मैं वहां पर भी साबित कर दूंगा कि भारत ने कोई नाकाबंदी नहीं लगाई, और आप तीन करोड़ आदमी झूठे साबित हो जाएंगे। हमने साफ क्लियर कर दिया कि अगर नेपाल सरकार पुलिस या आर्मी की एक बटालियन उतार देती तो एक भी गाड़ी कभी नहीं रुकती। नेपाल सरकार ने ऐसा क्यों नहीं किया? जब बीरगंज में ट्रक जलाए गए भारत के दो तीन ट्रक, तो नेपाल सरकार ने तो भी पुलिस नहीं भेजी। तीसरी बात, नेपाल सरकार ने क्षतिपूर्ति देने से मना किया, यानी नेपाल सरकार खुद चाहती थी कि नाकाबंदी लगे और हम कहें कि भारत इस संविधान के विरोध में है, और भारत ने नाकाबंदी लगा दी। क्योंकि आप एक चीज अच्छे से जानते हैं, जब नेपाली जनता में कहा जाएगा कि भारत इस संविधान का विरोधी है, तब नेपाल की जनता समर्थन कर देगी उस संविधान का। गहराई समझिए, ये वो गहराई है जो आप नहीं जानते और आपके विश्लेषक आपको नहीं बताना चाहते, आपकी सरकार आपको नहीं बताना चाहती। तो कहने का मतलब है मोदी ने कोई ब्लॉकेड नहीं लगाया था। वैसे भी उस समय ब्लॉकेड लगाने का अधिकार बिहार सरकार के ऊपर था या यूपी सरकार के ऊपर था।
अब आप कहेंगे दूसरे बॉर्डर से गाड़ियाँ नहीं आई। अरे भाई, सारे जो बॉर्डर थे वो मध्य से ही ज़्यादा सामान जाता है और सारे ट्रक वाले डर गए थे। क्या भारत को नुकसान नहीं हो उस समय? पता नहीं कितना सामान छह महीने तक लगभग आप अंदाज़ा लगा लीजिए, मुझे लगता है तीन चार बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ होगा भारत को। तो जब नाकाबंदी से ही नेपाल के लोग मोदी से ज़्यादा नफरत करने लगे। दूसरा, जब काला पानी की सड़क पास हुई भारत में, तब नेपाल ने जब सड़क बन गई, तब तक नेपाल ने विरोध नहीं किया। जब बन गई, कांग्रेस के ज़माने से ही वो बन रही थी, उस समय विरोध नहीं किया। जब बन गई, तब नेपाल उसका नक्शा पास करता है, उससे पहले क्यों नहीं किया? और नेपाल को काला पानी चाहिए तो यूनाइटेड नेशन में जाए नेपाल और वहाँ एविडेंस पेश करे कि ये देखिए, ये है एविडेंस, काला पानी हमारा है। सड़कों पर हल्ला करने से कुछ नहीं होगा। नेपाल का यदि काला पानी है तो नेपाल को यूनाइटेड नेशन में जाना चाहिए, इस मुद्दे को लेना चाहिए, ले जाना चाहिए और वहाँ बताना चाहिए ये एविडेंस रहे, ये हिस्सा हमारा है। और यूनाइटेड नेशन जो फैसला दे देगा, भारत वही करेगा। अगर यूनाइटेड नेशन कह देगा कि भाई देख लो भारतीयों, ये जमीन नेपाल की है, तो भारत को देना ही पड़ेगा। मेरे हिसाब से मोदी नेपाल के लिए फायदेमंद है। बहुत सारी परियोजनाएँ उन्होंने नेपाल में चलाई। नेपाल की इकोनॉमी जो पाँच परसेंट से ग्रोथ कर रही है, इसमें भी मोदी का ही हाथ है, नहीं तो पाँच परसेंट पे नहीं आता। आप 2014 से पहले, 15 से पहले का साल देख लीजिए, तीन परसेंट, ढाई परसेंट, तीन परसेंट पार नहीं की कभी नेपाल की इकोनॉमी ने, लेकिन अब पाँच परसेंट पार करती है। विकास दर की मैं बात कर रहा हूँ, जो ग्रोथ रेट होता है सालाना इकोनॉमी का, ये मोदी की वजह से हुआ। लेकिन आप लोगों को लगता है कि मोदी नेपाल के लिए नुकसानदायक है, और मैं गारंटी दावे के साथ कहता हूं कि मोदी नेपाल के लिए पूरी तरीके से फायदेमंद है। बस आप लोग अंधभक्त हो चुके हैं, झूठी मीडिया सुनते हैं, भारत विरोधी मीडिया सुनते हैं, इसलिए आपको लगता है मोदी आपके लिए नुकसानदायक। आपके यहाँ तो ऐसे विश्लेषक बैठे हैं, बड़े आपके चाहने वाले विश्लेषक भरत दाहाल जैसे, जो कहते हैं कि आठ साल तो बीजेपी ने राज किया और तब नेपाल में गृह युद्ध कराया। क्या बेवकूफी जैसी बात करते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी ने ना आठ नौ साल राज किया, पांच साल राज किया उन्होंने, और नेपाली राजा को लगातार हथियार दे रहे थे माओवादियों से लड़ने के लिए। माओवादियों ने चिट्ठी भी भेजी अटल बिहारी वाजपेयी को कि हम भारत के विरोधी नहीं है, यानी भारत के विरोधी थे माओवादी। हाँ, भारत में कुछ माओवादी उनको समर्थन दे रहे थे, वो बात सही है, लेकिन बीजेपी की विरोधी थी माओवादी, क्योंकि माओवादियों ने भारत में तहलका मचा रखा हिंदू धर्म का, और नेपाल में भी धज्जियां उड़ा दी थी माओवादियों ने हिंदू धर्म की। और बीजेपी तो हिंदू धर्म आरएसएस की शाखा है, वो तो कट्टर विरोधी है माओवादियों की। लेकिन आपके विश्लेषक झूठ बोलते हैं। जिन विश्लेषक को आप बड़ा मानते हैं वो पूरी तरीके से गधे विश्लेषक हैं।
देखिए, हम चाहते हैं भारत नेपाल मित्र बना हुआ रहे, लेकिन ये बीच में जो लोग आ रहे हैं ये झूठ फूट बोल के आपको भड़का देते हैं और आपको लगता है कि भारत हमारा दुश्मन देश है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। भरत दाहाल को आप बोलते हैं बहुत बड़ा हीरो है, ठीक है, और बहुत अच्छी जानकारी है। भरत दाहाल मैंने देखा अगर मेरे सामने बैठ जाए तो बेवकूफ आदमी है। एक वीडियो में भरत दाहाल कह रहा था कि अमेरिका पाकिस्तान को एम सिक्सटीन देगा। एफ सिक्सटीन है फाइटर प्लेन का, सबसे ज्यादा फाइटर प्लेन जो बिका है दुनिया में वो एफ सिक्सटीन है। भरत दाहाल को एफ सिक्सटीन का भी पता नहीं है, एम सिक्सटीन बोल रहा था। अब सोचिए इस आदमी को आपने अपना सर पे चढ़ा रखा है कि हीरो है, लेकिन हकीकत में कोई जानकारी नहीं। भरत दाहाल कह रहा था कि अंग्रेज नेपाल से 45 ट्रेन ले गए। अब ट्रेन अरब होता है कि खरब होता है ये पता ही नहीं है, कि ये तो पता नहीं है। अब बताओ, जिस आदमी को ये पता नहीं है कि ट्रिलियन अरब होता है कि खरब होता है। 2014 की वीडियो भरत दाहाल की देखिए, 2015 में भी भरत दाहाल ने वीडियो बनाई थी, 15 में बहुत साल हो गए भरत दाहाल को उस पे मीडिया पे। उस समय लिख रहे थे कि कांग्रेस ने माओवादियों को पाला, अब बोलते हैं बीजेपी ने माओवादियों को पाला। कभी कहते हैं बजांग में अमेरिका ने अपना सैन्य अड्डा खोल दिया, कभी कहते हैं कि झांपा में चीन ने 5000 जमीन ले रखी है, 5000 बीघा जमीन ले रखी है भारत को काउंटर करने के लिए। और भी इनके बहुत सारे झूठ है। तो ऐसे विश्लेषकों को सुनेंगे तो आपको भारत से नफरत होगी ही होगी, क्योंकि इनका काम है केवल आपको भारत के खिलाफ भड़काना। इसलिए मैं सही कह रहा हूं कि मोदी नेपाल के लिए नुकसानदायक बिल्कुल नहीं है, नेपाल के लिए फायदेमंद है, क्योंकि मोदी जिस आइडियोलॉजी से जीतते हैं वो हिंदू आइडियोलॉजी है। और आज भी भारतीय हिंदुओं की नजर में नेपाल एक मंदिर का स्थान रखता है, कोई गलत जगह नहीं है नेपाल। भारतीय हिंदू आज भी रिस्पेक्ट करते हैं नेपाली भूमि का। तो आपको ये सोचना आपका कि मोदी नेपाल के लिए नुकसानदायक है, सरासर गलत है। धन्यवाद।